महराश्ट्रों के दूलिया सहर में आसिम खान किवायत कान ने अभी हाल ही में UPSC के इमतिहान में 558 रेंक लेकर काम्याबी हासिल की है जिसकी वज़ा से पूरे दूलिया सहर में एक खुसी का माहल है आसिम खान दूलिया सहर का वाहिद मुस्लिम बच्चा है जो UPSC के इमतियान पास किया है और पूरे बारत में उर्दू से UPSC पास करने वाला भी अकेला ही बच्चा है जिसकी वज़ा से सहेर के लोग बड़ी तादाद में आसिम खान का इस्तिक्बाल कर रहे हैं चाहे वो हिंदू हो या मुसल्मान इसी तरह फलाए उम्मत माइनरेटी फाउंडिशन की तरफ से भी आसिम खान का इस्तिक्बाल किया गया फलाए उम्मत माइनरेटी फाउंडिशन के इस्तिकबाल की एक खास बात ये थी कि उन्होंने इस्तिकबाल के साथ तोपी, रुमाल और मिस्वाग दे कर इनका इस्तिकबाल किया जब फलाए उम्मत माइनरेटी फाउंडिशन के अद्देक्स से टोपी, रुमाल और मिस्वाक देनी की वज़ा पूछी तो इन्होंने बताया के आसिम कान जहां भी अपनी ड्यूटी अंजाम देंगे वहाँ उन्हें ये टोपी, मिस्वाक, रुमाल और तजबी अपने पेशे से इमानदारी और अल्ला की याद दिलाती रहेगी फलाए उम्मत माइनरेटी फाउंडिशन के मिम्बरान ने आसिम खान से गले लग करने क्वाई साथ दी इस्तिकबाल के समय माइनरेटी फाउंडिशन के अध्यक्स मोहम्मद अभीव एमार वकिल एमार वो फाउंडिशन के मिम्बरान मौजूद थे झाल